कॉम्स को लेके जो कि अक्सर हमारे घर में मिलती हैं जो कि टाइम टू टाइम यूज़ करने के बाद गंदी हो जाती हैं और तेल का यूज़ करने के कारण यह ज्यादा चिपचिपी हो जाती है और इनके अंदर से एक अजीब की टाइप की स्मेल आनी शुरू हो जाती है जि खोई भी एक्सपैरि टैलकम पॉडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर एक्सपैरि नहीं है, तो आम नौर्मल पॉडर भी ले सकते हैं, इसके बाद हम ये जो पॉडर है, वो सारा का सारा आपने कंगी के ओपर फिला देगे, और अब हमें क्या करना है अब हमें लेना है एक ब्रश और ब्रश की मदद से हम धीरे धीरे इसको clean करेंगे अब देख सकते हैं दोस्तों मेरी कॉम एकदम क्लीन हो चुकी है अब जब भी आपको जुरोत हो आपकी कॉम में से स्मेल आए और आपकी गंदी या चिपचिपी हो जाए तो आप इस मैथड से अपनी कॉम को बड़ी इजिली क्लीन कर सकते है